हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए नेशनल मीन्स-कम-मेरिट छात्रवृत्ति परीक्षा 2022 के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न लेके आए हैं, जो हिंदी मीडियम के लिए है। इस ये परीक्षा आपकी भाग एक और भाग दो में होगी। भाग एक में मानसिक योग्यता परीक्षा होगी और भाग दो में शैक्षिक शैक्षिक योग्यता परीक्षा होगी। शैक्षिक परीक्षा योग्यता के अंतर्गत तीन विषय आएंगे, विज्ञान, समाज विज्ञान और गणित। इस वीडियो के माध्यम से आज हम विज्ञान का जो आपका जीव विज्ञान भाग है वो लेके आए हैं, उसके महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बताएंगे। चलिए जीव विज्ञान में प्रश्न क्रमांक एक से हम स्टार्ट करते हैं। प्रश्न क्रमांक एक में क्या कहा है, देखिए, कोशिका की खोज करने वाले जीव वैज्ञानिक, क्या कह रहा है इसमें, कोशिका की खोज करने वाले जीव विज्ञानी थे। कौन थे कोशिका की खोज करने वाले जीव वैज्ञानिक, उसका नाम आपको यहाँ बताना है। चलिए चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में सही आंसर बताइए, क्या है सही आंसर यहाँ से। इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर का रॉबर्ट हुक। कोशिका की खोज किसने की थी, रॉबर्ट हुक ने की थी। नेक्स्ट सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें कोशिका की संरचना और उसके प्रकार्य का अध्ययन किया जाता है कहलाती है। इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर का कोशिका विज्ञान। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन में क्या कह रहा है, पृथ्वी के विभिन्न स्तर की जांच से लाखों वर्ष पहले पृथ्वी पर रहने वाले पौधों और जंतुओं के अवशेषों का पता चला। पौधों और जंतुओं के इन अवशेषों को कहते हैं, क्या कहते हैं बताइए, पौधों और जंतुओं के इन अवशेषों को क्या कहते हैं। इसका सही आंसर आ जाएगा जीवाश्म। क्या कहते हैं, जीवाश्म। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार देखते हैं। प्रश्न नंबर चार में क्या दिया है, चलिए पढ़िए उसे। जीव विज्ञान की जिस शाखा में पौधों और जंतुओं की जैविक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है उसे कहते हैं। तो क्या प्रश्न है, जीव विज्ञान की जिस शाखा में पौधों और जंतुओं की जैविक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है उसे कहते हैं। तो बताइए यहाँ सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर बी नंबर शरीर क्रिया विज्ञान। क्या कहते हैं, शरीर क्रिया विज्ञान। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पाँच देखिए, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है कहलाती है। क्या कह रहा है, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है कहलाती है। चलिए बताइए इसका सही आंसर। इसका भी सही आंसर कौन सा हो जाएगा, बी नंबर। इसका भी सही आंसर कौन सा होगा, बी नंबर, जीवाश्मी की। क्या कहते हैं, जीवाश्मी की कहते हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः में क्या कह रहा है, जीव विज्ञान की वह शाखा, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें जंतुओं और पौधों के वर्गीकरण का अध्ययन किया जाता है कहलाती है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए, पहला ऑप्शन शरीर रचना विज्ञान, दूसरा आकारिकी और बी नंबर सी नंबर क्या दिया देखते हैं, सी नंबर पारिस्थितिक विज्ञान और इसका डी नंबर है वर्गीकरण विज्ञान। तो इसका सही आंसर डी नंबर ही होगा, वर्गीकरण विज्ञान। नेक्स्ट अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात देखिए, डीएनए के द्विकुंडली संरचना का पता निम्नलिखित वैज्ञानिक द्वारा लगाया गया। बताइए डीएनए की द्विकुंडली संरचना का पता किस वैज्ञानिक द्वारा लगाया गया। यहाँ चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में सही आंसर बताना। इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर जेडी वाटसन और एफ एच सी क्रिक के द्वारा लगाया गया। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर आठ, प्रथम इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, प्रथम इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार निम्नलिखित वैज्ञानिक द्वारा किया गया। किसका कह रहा है? प्रथम इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किस वैज्ञानिक द्वारा किया गया? बताइए यहाँ सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर, एम नॉल और ई रस्का। कौन है? एम नॉल और ई रस्का, यानी डी नंबर का आंसर इसका सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर नौ, विभिन्न प्रकार के कार्यों को करने के लिए सजीवों को निम्नलिखित की आवश्यकता होती है। क्या कह रहा है? विभिन्न प्रकार के कार्यों को करने के लिए सजीवों को निम्नलिखित की आवश्यकता होती है। बताइए सजीवों को किसकी आवश्यकता होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर, ऊर्जा की आवश्यकता होती है। किसको? सजीवों को। तो इसका सही आंसर ए नंबर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दस क्या कह रहा है? जीव विज्ञान का अध्ययन करने वाले, जीव विज्ञान का अध्ययन करने वाले वस्तुतः निम्नलिखित का अध्ययन करते हैं। प्रश्न को समझिए, प्रश्न क्या कह रहा है? जीव विज्ञान का अध्ययन करने वाले वस्तुतः निम्नलिखित का अध्ययन करते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर, पृथ्वी पर पाए जाने वाले सभी सजीवों का, पृथ्वी पर पाए जाने वाले सभी सजीवों का। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से, देखिए यहाँ पे जो दिया निम्नलिखित चार ऑप्शन, इनमें से किस शताब्दी में जीव विज्ञान का स्वर्णकाल कहते हैं? किस शताब्दी को जीव विज्ञान का स्वर्णकाल कहते हैं? बताइए सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, बीसवीं शताब्दी को क्या कहा जाता है? जीव विज्ञान का स्वर्ण काल का कहते हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह में क्या कह रहा है? आनुवांशिकी के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, किसने किया था? आनुवांशिक, प्रश्न नंबर कौन सा है आपका? बारह नंबर का, इसमें क्या रहा है? आनुवांशिकी के सिद्धांत का प्रतिपादन किया किया था, किसने किया था? यहाँ ए नंबर दिया सर आर्किबाल्ड गेरोड ने, डॉक्टर एच जी खुराना ने, और उसके बाद सी नंबर क्या दिया देखते हैं, सी नंबर में दिया है हेरोड यूरे ने, और डी नंबर दिया है ग्रेगर जॉन मेंडल ने। तो सही आंसर आ जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तेरह, कोशिका सिद्धांत निम्नलिखित जीव विज्ञानी द्वारा प्रस्तुत की गई, यानी कोशिका सिद्धांत किस जीव विज्ञानी द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो इसका सही आंसर यहाँ से बताइए, चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा इसका? इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, श्लाइडेन और स्वान ने। किसने? श्लाइडेन और स्वान ने। नेक्स्ट यानी बी नंबर का आंसर इसका सही है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह में क्या कह रहा है? जीव पारिस्थितिक वर्गीकरण प्रणाली को निम्नलिखित जीव वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तुत किया गया था। जीव पारिस्थितिक वर्गीकरण प्रणाली को किस जीव वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तुत किया गया था? बताइए, यहाँ से चार ऑप्शन दी, चार ऑप्शन में सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर, के, कैरोलियम, कैरोलियस लीनियस। किसने किया था? कैरोलियस लीनियस ने किया था। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रह देखते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह में कह रहा है मानव शरीर में रक्त परिसंचरण का पता निम्नलिखित वैज्ञानिक द्वारा लगाया गया। प्रश्न है मानव शरीर में रक्त परिसंचरण का पता किस वैज्ञानिक द्वारा लगाया गया? बताइए सही आंसर इसका। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर का विलियम हावे। किसके द्वारा? विलियम हावे द्वारा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, केंद्रक का पता लगाने वाले जीव वैज्ञानिक थे। केंद्रक का पता लगाने वाले कौन से जीव वैज्ञानिक थे? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर वान मोल। कौन थे? वान मोल। ए नंबर का आंसर सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर सत्रह, प्रश्न नंबर सत्रह में कह रहा है, पादप कोशिका जंतु से निम्नलिखित प्रकार से भिन्न होती है। पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न होती है? निम्नलिखित यानी यहाँ पे जो दिए इस ऑप्शन में से आपको बताना है कि किस प्रकार भिन्न होती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए बी सी तीन, यानी पादप कोशिका में कोशिका भित्ति होती है, पादप कोशिका में कोशिका भित्ति होती है, पादप कोशिका में व्रत व्रत रसधानी होती है, पादप कोशिका में हरित लवक होते हैं, उपयुक्त सभी, यानी कि ये उपयुक्त सभी हो जाएंगे। तो उसका सही आंसर डी नंबर का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर अठारह देखते हैं, टोनोप्लास्ट है, टोनोप्लास्ट है, क्या है टोनोप्लास्ट? यहाँ चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर का, कोशिका के भीतर पाई जाने वाली रसधानी को आच्छादित करने वाली झिल्ली क्या है? टोनोप्लास्ट। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक जंतुओं में नहीं पाया जाता? चलिए देखते हैं, इसके चार ऑप्शन नीचे दिए हैं, इन चारों ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है आपका बी नंबर का विभ विभजयोतक। क्या है? विभजयोतक। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर बीस क्या कह रहा है? प्रश्न नंबर बीस में कह रहा है स्तनधारियों के रक्त में आरबीसी डिस्क रूपी होते हैं। आरबीसी का डिस्क रूपी होना स्तनधारी को निम्नलिखित लाभ पहुंचाते हैं। सही आंसर बताइए बीस नंबर का आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर का ए और बी दोनों, यानी कि यह समान आकार के गोले की तुलना में ऑक्सीजन का अवशोषण हेतु अधिक पृष्ठ सतह उपलब्ध कराता है। दूसरा, छोटी सी जगह में अधिक आरबीसी संचित हो सकते हैं, यानी कि इसका ए और बी दोनों आंसर इसके सही हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर इक्कीस। प्रश्न नंबर इक्कीस में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशी जीव नहीं है? यहाँ पे आपको बताना यहाँ से कौन एक कोशी जीव नहीं है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए इसका। इसका सही आंसर हाइड्रा, हाइड्रा एक कोशी जीव नहीं है। फिर नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर बाईस, अमोनिया को निम्नलिखित स्थान पर यूरिया में बदला जाता है। क्या कह रहा है, अमोनिया को किस स्थान पर या यूरिया में बदला जाता है? तो सही आंसर इसका आ जाएगा यकृत में। बी नंबर का आंसर सही है, कायम बदला जाता है यकृत में। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चौबीस, सूक्ष्माकुर, सूक्ष्माकुर उपस्थित होते हैं। प्रश्न है सूक्ष्माकुर उपस्थित होते हैं, कहाँ उपस्थित होते हैं? तो इसका सही आंसर आ जाएगा छोटी आंत में। कहाँ उपस्थित होते हैं ये? छोटी आंत में। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चौबीस क्या कह रहा है, स्वस्थ वयस्क व्यक्ति में विश्राम, विश्राम की अवस्था में नाड़ी दर होती है। विश्राम की अवस्था में नाड़ी दर कैसी होती है? स्वस्थ वयस्क व्यक्ति में जो अच्छा व्यक्ति है उसके विश्राम की अवस्था में नाड़ी दर कैसी होती, कितनी होती है, या नाड़ी दर होती है कितनी होती है, बताइए सही आंसर इसका। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर सत्तर से सौ प्रति मिनट, सत्तर से सौ प्रति मिनट होती है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पच्चीस, हृदय में त्रिवलन कपाट निम्नलिखित कार्य करता है। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? ए नंबर दिया, यह महाधमनी में रक्त का प्रभाव रोकता है, फिर बी नंबर क्या दिया है, यह दाहिने निलय से दाहिने अलिंद में पश्चिदिशिक प्रभाव रोकता है, यह बाएं निलय से बाएं बाएं अलिंद में पश्चिदिशिक प्रभाव को रोकता है। और चौथा दिया यह फुफ्फुस धमनी में रक्त का प्रभाव रोकता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, यह बाएं निलय से बाएं अलिंद में पश्चिदिशिक प्रभाव रोकता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 26। प्रश्न नंबर 26 में क्या कह रहा है देखते हैं, चलिए। प्रश्न नंबर 26 कह रहा है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती, चार ऑप्शन दिया, केवल धूप वाले दिन में। बी नंबर क्या दिया है देखिए, इसका बी नंबर दिया है केवल तभी जब दिन में आकाश में बादल घिरे हो, केवल रात्रि में दिन और रात दोनों समय में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए नंबर, प्रकाश संश्लेषण क्रिया केवल धूप वाले दिन में ही होती है। नेक्स्ट अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर का, निम्नलिखित में कौन उभयलिंगी है? मेंढक, मनुष्य, हाइड्रा, गधा। चलिए बताइए यहाँ से उभयलिंगी कौन है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, हाइड्रा। हाइड्रा क्या है? उभयलिंगी है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अट्ठाईस देखते हैं। प्रश्न नंबर अट्ठाईस में क्या कह रहा है, आवृत बीजियों, आवृत बीजियों में द्विनिषेचन होता है जिसका अर्थ है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर, एक पुल पुल्लिंगिक केंद्रक का अंड केंद्रक से और अन्य पुल्लिंगिक केंद्र का ध्रुवी नाभिकों से संयोजन। यानी इसका सही आंसर कौन सा होगा? डी नंबर का। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न नंबर उनतीस, कोशिका में ऊर्जा उत्पादन स्थल है। कोशिका में ऊर्जा उत्पादन स्थल है कहाँ पे कोशिका में बताइए? इसका सही आंसर आ जाएगा सी, माइटोकॉन्ड्रिया। कहाँ पे? माइटोकॉन्ड्रिया में कोशिका में ऊर्जा उत्पादन स्थल है तो माइटोकॉन्ड्रिया आ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर तीस देखते हैं। प्रश्न नंबर तीस में कह रहा है मनुष्य के वक्रत वकक में पिरामिड होते हैं, कहाँ होते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेडुला में। कहाँ होते हैं? मेडुला में। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इकतीस देखते हैं। प्रश्न नंबर इकतीस में क्या कह रहा है, यदि किसी मनुष्य के शरीर में उपस्थित कुल पाँच लीटर रक्त में से एक लीटर रक्त निकाल लिया जाए तो अगले दिन उस व्यक्ति के शरीर में कितना रक्त होगा? चलिए देखते हैं इसके ऑप्शन, चार ऑप्शन दिए, चार लीटर होगा, चार दशमलव शून्य पाँच लीटर होगा, पाँच लीटर होगा, तीन दशमलव शून्य पाँच लीटर होगा। चलिए बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा सी नंबर, पाँच लीटर ही होगा। कितना होगा? पाँच लीटर ही होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, प्राकृतिक चयन द्वारा जैव विकास के सिद्धांत को निम्नलिखित जीव वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तुत किया गया है। किस जीव वैज्ञानिक द्वारा इसे प्रस्तुत किया गया है? प्राकृतिक चयन द्वारा जैव विकास के सिद्धांत को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, चार्ल्स डार्विन। किसने किया था? चार्ल्स डार्विन ने किया था। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तैंतीस, समान उत्पत्ति और संरचना वाले अंग जो भिन्न भिन्न कार्य करते हैं कहलाते हैं। क्या कह रहा है? समान उत्पत्ति और संरचना वाले अंग जो भिन्न भिन्न कार्य करते हैं कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? समजात अंग। कौन से अंग कहलाते हैं? समजात अंग कहलाते हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चौंतीस, अवशेषांक, अवशेषांक होते हैं काय में होते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर का, अल्पवर्धित और अप्रकार्यात्मक अंग। अप्रकार्यात्मक अंग में, किसमें? अल्पवर्धित और अप्रकार्यात्मक अंग में। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर पैंतीस में क्या कह रहा है? प्रश्न नंबर पैंतीस, चलिए, <coughs> जाति आवृत नियम या पुनरावर्तन का सिद्धांत निम्नलिखित जीव वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तुत किया गया है। किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है यह सिद्धांत? बताइए यहाँ से। इसका सही आंसर क्या होगा? चार ऑप्शन दिए हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर अर्नेस्ट हेकेल। किसके द्वारा? अर्नेस्ट हेकेल द्वारा। सी नंबर का आंसर इसका सही है। नेक्स्ट अगला प्रश्न प्रश्न नंबर छत्तीस देखते हैं। नीचे दिए गए चार में से कौन सा, नीचे दिए गए चार में से कौन सा एक शेष तीनों को अपने में समाहित किए हुए है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर जीवमंडल। जीवों को भी, पारिस्थितिक तंत्र को और समुदाय को, ये सबको अपने आप में समाहित करके रखा है किसने? जीवमंडल ने। तो इसका सही आंसर जीवमंडल हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, वायुमंडल में नाइट्रोजन की प्रतिशत उपस्थित है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको मालूम होना चाहिए वायुमंडल में नाइट्रोजन की प्रतिशत कितना है, बताइए इसका आंसर। तो अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन है और इक्कीस परसेंट क्या है? ऑक्सीजन। बाकी क्या है? अन्य गैसें जैसे कार्बन, आर्गन, नियान। तो सही आंसर क्या आ जाएगा? बी नंबर अठहत्तर प्रतिशत। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर अड़तीस देखिए, निम्नलिखित में कौन सा, कौन मुक्त वायुमंडलीय नाइट्रोजन के यौगिकरण में सक्षम नहीं है? तो यहाँ पर नील हरित शैवाल, बिना फल, फल, फलीदार पौधे जैसे कि जिंजोको, जिंजोको, और सी नंबर क्या दिया है? गेहूं और मक्का जैसे बिना फलीदार पौधे, सभी फलीदार पौधे। इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, गेहूं और मक्का जैसे बिना फलीदार पौधे। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर उनचालीस, निम्नलिखित में कौन सा भारतीय जंतु संरक्षित प्राणी की श्रेणी में है? क्या कह रहा है? यहाँ चार जंतुओं के नाम दिए हैं, कौन सा भारतीय जंतु संरक्षित प्राणी के श्रेणी में है? बताइए यहाँ से। घोड़ा, गेंडा, गाय, सांप। इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर, गेंडा। किसमें आता है ये? गेंडा भारतीय जंतु संरक्षित प्राणी की श्रेणी में है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चालीस, क्या कह रहा है इसमें? निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक को मानव आनुवांशिकी का जनक कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, चार्ल्स डार्विन। किसको कहा जाता है? चार्ल्स डार्विन को। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इकतालीस देखते हैं। द्विवर्षी पौधे उन पौधों को कहते हैं जो, प्रश्न है द्विवर्षी पौधे उन पौधों को कहते हैं जो अपने जीवन चक्र में अनेक बार पुष्पित होते हैं। तो इसका सही आंसर कौन सा जाएगा? बी नंबर का। नेक्स्ट प्रश्न बयालीस नंबर का प्रश्न देखते हैं। प्रश्न बयालीस कह रहा है किसी आवृत बीजी, किसी आवृत बीजी पौधे में परागकण की निम्नलिखित द्वारा सर्वाधिक सुस्पष्ट परिभाषा दी जा सकती है। प्रश्न क्या है? किसी आवृत बीजी पौधे के परागकण की किसके द्वारा सर्वाधिक सुस्पष्ट परिभाषा दी जा सकती है? बताइए इसका आंसर। इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर, एक अंशतः विकसित पुंयुग्मकोद्भिद द्वारा। यानी इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? डी नंबर का। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तिरालीस।
किसी एक कोशिका से 16 कोशिकाएं प्राप्त करने के लिए कितने अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होगी? प्रश्न इंपॉर्टेंट है। एक कोशिका से 16 कोशिकाएं प्राप्त करने के लिए कितने अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होगी? तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर पंद्रह। कितने अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होगी? पंद्रह अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होगी। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर चौवालीस क्या कह रहा है? ग्रेमिनी परिवार के पौधों के पुष्पों से बाह्य दल और पंखुड़ियाँ नहीं होती, किंतु दो गूदेदार संरचनाएं होती हैं जो कहलाती हैं, क्या कहलाती हैं? तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर शहपत्र। क्या कहलाती हैं? शहपत्र। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर पैंतालीस, केकट्स में पत्तियां कांटों में परिवर्तित हो जाती हैं क्योंकि, क्यों हो जाती हैं? तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं, तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर का। बी नंबर का आंसर सही होगा, कांटे वाष्पोत्सर्जन द्वारा जल की क्षति रोकते हैं। सही आंसर कौन सा हो गया इसका? बी नंबर का। नेक्स्ट अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छियालीस देखते हैं। भैंसें गर्म शुष्क <coughs> गर्म शुष्क मौसम में बेचैनी महसूस करती हैं क्योंकि, क्यों महसूस करती हैं? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, इनकी त्वचा काली होती है और रुएदार नहीं होती, इसलिए क्या करती हैं भैंसें गर्म और शुष्क मौसम में बेचैनी महसूस करती हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सैंतालीस, ऊँट गर्मी में, ऊँट गर्मी में स्वेदोत्सर्जन नहीं करता क्योंकि ये क्यों नहीं करता? तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर, यह अपने शरीर का ताप बयालीस अंश सेल्सियस तक बढ़ा लेता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर अड़तालीस, निम्नलिखित में कौन सा, निम्नलिखित में कौन सा मछलियों का एक प्रमुख अभिलक्षण है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर, ये अपने गल फड़ों से सांस लेती है या ले तो लेते हैं। कौन मछलियां अपने गल फड़ों से सांस लेती हैं? नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न उनचास है। <clears throat> प्रश्न उनचास में क्या कह रहा है? पादप कोशिका और जंतु कोशिका में निम्नलिखित प्रमुख अंतर हैं। बताइए यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? पादप कोशिका और जंतु कोशिका में निम्नलिखित प्रमुख अंतर है, तो इसका प्रमुख अंतर आ जाएगा ए नंबर का आंसर इसका सही होगा। प्रमुख अंतर क्या है? पादप कोशिका में सेलुलोज की बनी कोशिका भित्ति होती है। तो क्या अंतर आ गया? पादप कोशिका में सेलुलोज की बनी कोशिका भित्ति होती है, इसका प्रमुख अंतर है। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर उनचास यहाँ पर समाप्त हुआ। बच्चों हम, हमने आपको एक से उनचास तक यहाँ पे जो जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न बताए, जो आपकी कौन सी परीक्षा, नेशनल मीन्स-कम-मेरिट छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। अब इसके आगे के प्रश्न, ये अभी भाग एक हुआ तैयार, इसके आगे के प्रश्न हम आपको कितने 170 प्रश्न बताएंगे, तो आने वाले वीडियो में बताएंगे। यदि बच्चों आपको हमारे द्वारा जो बताए गए जो जीव विज्ञान के बहुविकल्पी प्रश्न किसके लिए, नेशनल मीन्स-कम-मेरिट छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए बताया गया प्रश्न यदि अच्छे लगे तो आप हमारे channel ideal Dev classes subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।